जय हिंद, नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel पे। और रीट मुख्य परीक्षा की है वो तैयारी आप सबकी बहुत बहुत शानदार तरीके से हो गई होगी, आप सबने रिवीजन भी कर लिया होगा और अभी है वो कल से एग्जाम है शुरू होने वाले हैं। तो मेरी तरफ से आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं कि आप अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सको और एग्जाम हॉल से जब बाहर निकलो तो आप सबके हंसते हुए चेहरे होने चाहिए। तो देखो, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि मेरे पास बहुत सारे कमेंट है वो आ रहे थे, मैसेज भी आ रहे थे कि सर तैयारी बहुत शानदार तरीके से हो रही है और सभी कुछ पढ़ लिया है, लेकिन एक डर सा लग रहा है कि क्या पढ़ें क्या नहीं पढ़ा, आएगा या नहीं आएगा। तो एक तरीके से डिमोटिवेशन वाली जो फील है वो आ रही है। तो आप सबको मैं बता देना चाहता हूँ, एक स्टूडेंट की ये बात नहीं है, सबको होता है डर जब आपकी तैयारी बहुत अच्छी होती है। तो इस डर पे हमें क्या करना है, काबू पाना है। और इस डर पे हमने काबू पा लिया तो हमारा निश्चित रूप से पेपर है वो बहुत बहुत शानदार तरीके से जाने वाला है। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना। एग्जाम कल है तो आप इस टाइम आप एकदम फ्री माइंड भी रहो, क्योंकि ज़्यादा स्टडी पे आपको अब ध्यान नहीं देना है, क्योंकि अपने माइंड को पॉजिटिव रखो, खुद को फ्रेश फील करो, जिससे कल आप एग्जाम में अपना सौ प्रतिशत है वो दे सको। तो देखो, सबसे पहले बात आती है कि सब कह रहे हैं कि सर डर लग रहा है अब। तो ये देखो, डर तब लगता है, आपको बता दूं, जब तैयारी है वो बहुत अच्छी होती है तब आपके मन में डर आता है, क्योंकि जब तक तैयारी नहीं होती तब तक हमें डर नहीं लगता, हम नॉर्मल है वो हम रहते हैं, क्योंकि हमारा हम, हमारा खुद पे ये एक दबाव नहीं होता कि मुझे सिलेक्शन लेना है। लेकिन जब अपनी तैयारी अच्छी हो जाती है तो ये आप अपने आप को एक तसल्ली दे सकते हो कि अगर आपको डर लग रहा है तो आपकी तैयारी है वो बहुत ज़्यादा अच्छी हो चुकी है, इस वजह से आपके मन में ये डर आ रहा है कि मैं मेरे लक्ष्य से कहीं चूक ना जाऊँ। तो इस चीज़ को हमें एक मोटिवेट के रूप में लेना है कि जब ये डर लग रहा है तो मेरी तैयारी है तभी तो लग रहा है, अन्यथा अगर आपकी तैयारी ना हो तो आप ये आपने खुद पे एक चीज़ देखी भी होगी कि आपने पहले कभी ऐसे स्ट्रेस है वो नहीं देखा होगा, आपने डर भी नहीं देखा होगा, लेकिन जब तैयारी कर लोगे तब ये होता है। तो हमें इस पर क्या करना है, काबू पाना है। करना क्या है, अभी आपको उन चीज़ों पे ध्यान देना है जो आपने पढ़ी है। अगर आप पढ़ना चाहो, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट है वो पढ़ते हैं, जब एग्जाम का समय ज़्यादा नज़दीक होता है तो वो ज़रूर पढ़ते हैं, और पढ़ते हैं कि आप बहुत सारे पढ़ते हैं। अगर आप पढ़ रहे हो कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, लेकिन आपको ध्यान क्या रखना है कि आपको नई चीज़ें नहीं पढ़नी है। ये नहीं कि मैं किसी के नए नोट्स ले आया कि ये लो मैं तो ये नोट्स पढ़ूंगा। अब किसी ने बोल दिया कि इस ऐप से क्वेश्चन आएंगे, किसी ने बोल दिया ये ले पीडीएफ, इस पीडीएफ से क्वेश्चन आएंगे, ये पीडीएफ पढ़ ले, तो ऐसा आपको नहीं करना है। आपने जो नोट्स आपने पढ़े या जो भी आपने कंटेंट पढ़ा है वो आप रिवीजन कर सकते हो, लेकिन नई चीज मत उठाना एग्जाम के टाइम पे अब, क्योंकि अगर हो सकता है उसमें एक भी चीज फालतू मिल गई और एक भी चीज अगर आपको आई नहीं, सौ चीज है उसमें, उसमें से एक चीज आपको नहीं आई या सौ में से एक चीज आपको नहीं मिल गई जो आपके नोट्स में नहीं है, तो आपका माइंड है वो वहीं पे डिमोटिवेट हो जाएगा कि ऐसी बहुत सारी चीज हो सकती है जो मैंने छोड़ दी है। तो ऐसा नहीं करना है, बिल्कुल आपको रिवीजन, जैसे देखो बहुत सारे ऐसे टॉपिक होते हैं जो याद नहीं रहते, सेम टाइम पढ़ने पड़ते हैं, तो आप आराम से पढ़िए, लेकिन खुद के कंटेंट से पढ़िए, ये नहीं कि किसी दूसरे से, किसी ने बोल दिया इससे तो सारा मैटर आ रहा है, इससे तो अस्सी क्वेश्चन आ रहे हैं, आपको पता ही है वो सारी न्यूज़ें होती हैं। तो मैं नहीं चाहता कि आपके दिमाग में ये सारी चीज़ें हैं, और आपने देखा भी होगा हमने ऐसी कोई भी ऐसी चीज़ों पर बात भी नहीं की है कि ऐसे प्रकार का डर हो। हमारा लक्ष्य केवल एक ही बात पे है, अभी हमें अपना काम करना है। पहले आप अपना काम तो करो, उसके बाद में देखेंगे कि बहुत सारे लोग कह रहे हैं ये हो जाए वो हो जाए, कुछ नहीं होगा। पहले अपना काम कीजिए, ये काम करने के बाद में हम देखेंगे क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है।
आप अपना सौ प्रतिशत दो पहले, उसके बाद में हम दूसरों को देखेंगे कि किसने क्या किया है या क्या नहीं किया है। तो ये डर निकाल दें। एग्जाम में पेपर किस प्रकार से करना है आपको, देखो पेपर करने का एक तरीका है। हम क्या करते हैं, पेपर अपने हाथ में लिया और पूरा का पूरा पेपर हम पलट के देख लेते हैं फटाफट से पन्ने एकदम ये लो ये लो सभी के सभी। ऐसा हमें नहीं करना है, क्योंकि देखो अगर आप ऐसा करोगे तो इसमें क्या होती है, एक खास बात होती है, आपके सामने 10 से 15 ऐसे क्वेश्चन हाईलाइट हो जाएंगे जो आपके नहीं देखे हुए, या हो सकता है आपने नहीं पढ़े हों, या हो सकता है आपको नहीं आ रहे हों, फटाफट से हाईलाइट हो जाएंगे और आपका दिमाग वहीं पर ठस हो जाएगा, डिमोटिवेट होके कि मुझे ये पेपर नहीं आ रहा और बहुत सारा हार्ड पेपर है। करना क्या है, आप सबको पता है कि पेपर किस प्रकार से आने वाला है, या आपको ऊपर दिया हुआ मिल जाएगा कि किस प्रकार से पेपर है। तो उसमें क्या करना है कि आपका जो सबसे ज़्यादा फेवरेट सब्जेक्ट है, जैसे किसी का जीके है तो जीके वाले क्वेश्चन पहले कर लो। उसके बाद में आपका हो सकता है कि कोई भी जो आपका खुद का सब्जेक्ट है, जैसे मैथ के स्टूडेंट है तो मैथ उनको सबको मुझे पता है कि बहुत ही अच्छी आती है, क्योंकि जो रीट का जो स्तर है मैथ में वो सब जो इनके पास मैथ रही है सब्जेक्ट के रूप में तो उनको शायद इस चीज़ का तो डर लगता होगा, मेरे ख्याल से नहीं लगता। कोई एक आध क्वेश्चन हो जाए तो वो अलग बात है, तो वो कर लेना है। या जो भी आपका सब्जेक्ट फेवरेट बनता है वो पहले कर लीजिए, जिससे क्या है वो क्वेश्चन आप मुझे पता है कि नब्बे परसेंट से कर सकते हो ऊपर, तो आपका दिमाग एक पॉजिटिव वे में चला जाएगा और वहां से आप धीरे धीरे तैयार हो जाओगे पेपर करने में, बाहर की दुनिया से कट हो जाओगे और पेपर में ध्यान पूरा आपका बन जाएगा। तो इस प्रकार से करना है। उसके बाद हम देखो क्या करते हैं कि क्वेश्चन आ गया, हार्ड क्वेश्चन आ गया है, कोई कोई भी हार्ड आ गया या कोई कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन आ गया, ठीक है। अब कंफ्यूजन कर रहा है, हम उसमें बैठे हुए हैं, ऐसा हमें नहीं करना है। क्वेश्चन को देखा, एक दो बार पढ़ लिया, नहीं आ रहा तो उसको एक बार टिक कर दो। या ऐसा हो जिसमें चार ऑप्शन दे रखे हैं, दो आपने काट दिए लेकिन एक और दो इसमें फंसे हुए हो आप, तो उसको क्या करना है, चिन्हित करके रख लेना है, एक बार नहीं करना है। रिस्क भी तो नहीं लेना है ना, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग इस बार है और हो सकता है नेगेटिव मार्किंग से आप नुकसान में चले जाओ, जिससे अच्छा है कि हम थोड़ी सावधानी रख लें। तो इनमें क्या करना है, एक बार के लिए छोड़ दो, बाकी जो जो चीज़ें आपको आ रही है वो फटाफट कर दो। एक चाहे देखो डेढ़ सौ क्वेश्चन में से चाहे आप सत्तर क्वेश्चन कर लेना, साठ सत्तर क्वेश्चन कर लेना एक बार में, तो वो पूरी अपने उम्र भर लेना, साठ सत्तर क्वेश्चन करके। उसके बाद में क्या करोगे आप एकदम फ्रेश फील करोगे कि ठीक है मेरे जो एकदम जो मेरे आ रहे थे वो मैंने कर दिए। अब धीरे धीरे जैसे जैसे क्वेश्चन आगे करोगे आप धीरे धीरे साथ साथ भरते जाओ, तो उम्र भरने का भी दबाव नहीं रहेगा, टाइम का भी दबाव नहीं रहेगा, आपको ये नहीं रहेगा कि मेरे तो आने वाले क्वेश्चन छूट जाएंगे। अन्यथा आप ऐसे बैठे रहते हो उसमें लिए हुए पेन वहां से आगे बढ़ते नहीं हो तो फिर वो क्वेश्चन छूट जाते हैं जो आपको आते हैं। जैसे एक बार में आपने सत्तर क्वेश्चन कर लिए, तो अब बाद में वो कंफ्यूजन वाले हैं या आपको थोड़ा सा दिमाग में ऐसे लगता है कि नहीं है, तो आराम आराम से क्वेश्चन कर लो, तीस क्वेश्चन और कर लो, पैंतीस क्वेश्चन और कर लो, चालीस क्वेश्चन और कर लो, उन सबको बाद में जितने भी आपको आ रहे हैं वो सारे कर लो। एक मैंने छोटा सा उदाहरण दिया। इस प्रकार से आप करोगे ना तो आपका पेपर है वो बहुत अच्छा होगा। आपको सब्जेक्ट फेवरेट पहले करना है, देखना नहीं है पूरा फटाफट से देखे कि क्या आ रखा है पेपर में, जो आया है वो आ गया। उसके बाद में कोई भी जो आपके सामने नेगेटिव जो खबर फैला रहा है कि इस यहाँ से मैटर वो आएगा, यहाँ से क्वेश्चन आएगा, वो तो ऐसा बोल रहा था, ऐसा नहीं सुनना है, दूर रहना इन लोगों से। रीट लेवल फर्स्ट के जो है और साइंस मैथ वालों के उनका तो कल ही पेपर है, तो थोड़े सी देर की तो बात है, सब लोगों से दूर हो जाओ, सोशल मीडिया से दूर हो जाओ, क्योंकि यहाँ पे आपको कचरा मिलने वाला है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं वो आपको देने वाले हैं कि ये हो गया और ये हो गया, तो आपका दिमाग है वो हो सकता है कि आपको इन चीज़ों को कैच करके डिमोटिवेट कर दे, तो दूर रहो। अपना फ़ोन है वो सीमित रख कर दो अब केवल एक रात के लिए।
और एग्जाम सेंटर में पहले पहुंच जाना है। लेवल फर्स्ट वालों का सुबह है तो आराम से आप निकलो, वहाँ पे जाके आराम से रेस्ट करो, नाश्ता वगैरह करके, चाय वगैरह पी के आराम से वहाँ पे जाके बैठना है। ये नहीं कि हम तनाव में हैं, वहाँ पे घूम रहे हैं, पहुँच रहे हैं, सीधे जा रहे हैं, पानी वगैरह पिए नहीं, आराम से जाके पहुँच के आराम से पेपर दो। उसके बाद में डर क्यों रखना है? जब हमने तैयारी की है तो ये विश्वास खुद पे लेके आओ, एक ईगो लेके आओ कि जब मैंने तैयारी की है, इतनी ज़्यादा मेहनत की है, उसके बाद में मुझे ये क्वेश्चन नहीं आ रहे थे और किसी के भी नहीं आएंगे, तो ये खुद में एक विश्वास भी रखो। अब बात रही देखो पेपर करने के, करना है आराम से पूरा करना है पेपर। अब ये ज़रूरी नहीं है कि बहुत सारे लोग ये बता रहे हैं कि इतने क्वेश्चन करके आना ज़रूरी, ऐसा कोई भी क्राइटेरिया नहीं होता किसी भी पेपर में। अब पेपर ज़्यादा हार्ड आ गया तो, और मैंने मैं ये बता दिया कि आपको तो 120 क्वेश्चन करके आने हैं, कर आओगे क्या आप? नहीं कर नहीं कर पाओगे, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग है। तो नेगेटिव मार्किंग से बचना, जैसे इंग्लिश वाले स्टूडेंट है तो आपको ज़्यादा नेगेटिव में जाना ही नहीं है, क्योंकि आपकी मेरिट है वो बहुत ज़्यादा नहीं रहने वाली। लेवल फर्स्ट में भी आपको पता है कि लेवल फर्स्ट में भी बहुत कम कंपटीशन है, तो ज़्यादा रिस्क लेनी क्यों है? अगर ज़्यादा रिस्क ली और माइनस कट गए तो फिर वो धोखा हो जाएगा अपने साथ। तो आराम से जाओ, सारा सामान है वो खुद पैक कर लो, एडमिट कार्ड है, मूल आईडी है, पेन है, उसके बाद में आपको ड्रेस कोड भी मैंने बता दिया था उस वीडियो में, तो ड्रेस कोड से आराम से बैठ के जाओ और आराम से फ्रेश तरीके से पेपर दे कर आओ। और पेपर दे के आके कमेंट सेक्शन में अपने अपने जो भी चीज़ें हैं वो अब ज़रूर लिखना है आपको। और आपको बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं हैं। जो भी हमारी इस यूट्यूब फैमिली से जुड़े हो, आप सब लोग हमारे साथ रहे हो, तो निश्चित तौर पे मैं ये मेरी तरफ से बहुत सारी दुआएं हैं आपके लिए कि आप ज़रूर सक्सेस हो जाओ और इस यूट्यूब परिवार में आप है वो हमें बहुत खुशी होगी। तो इसी के साथ मैं आप सबका धन्यवाद देता हूं कि आप सबने मेरे में विश्वास दिखाया और एग्ज़ाम देके आइए और हम सब के लिए है वो बहुत सारी खुशियाँ लेके आइए। धन्यवाद।